नमस्कार। दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं देसी किचन चैनल। और आज की रेसिपी में मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया सफ़ेद मटर के छोले की रेसिपी। जी हाँ दोस्तों, वही मटर का छोला जिसका अपना अलग ही इंपॉर्टेंस है, चाहे समोसा चाट हो, टिक्की चाट हो, आलू चाट हो या पापड़ी चाट हो, सभी में ये छोले डलते हैं और उनके स्वाद को बिल्कुल ही चटपटा बना देते हैं और कई लोग इसे तो बड़े ही चाव से खाते हैं। तो आइए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधी केजी सफ़ेद मटर ले लिया है और इसको पूरी रात भिगो करके छोड़ दिया था या आठ से दस घंटे आप भिगो करके छोड़ सकते हो। उसके बाद तीन से चार पानी से मैंने इसको बिल्कुल वॉश कर लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप में आ जाते हैं। एक कढ़ाई को मैंने यहाँ पे गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है और इसमें डाल देंगे एक लीटर पानी और पानी डालने के साथ ही इसमें डाल देंगे अपने छोले। यहाँ पे आधी केजी हमारे पास छोला है और ये सारे छोले को मैंने इसमें डाल दिया। अब डाल देंगे इसमें थोड़ा सा काला नमक। क्या होता है, कई बार ये मटर के छोले ना पकते नहीं है आसानी से, तो यहाँ पे आप खाने वाला जो सोडा होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे ये बिल्कुल मतलब अच्छे तरीके से पक जाएगा, घुल जाएगा। तो अब डाल देंगे यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर और इसको प्रॉपर तरीके से अब मिक्स कर देना है यहाँ पे। और इसको मिक्स करने के बाद अब ना इसका ढक्कन ढक करके आप इसे कंटिन्यू 25 मिनट तक पकने दीजिए। बीच में एक आध बार इसका ढक्कन हटा करके चेक कर लेंगे। और ये देखिए अब ये 25 मिनट हो चुका है। जो हल्दी डाला था मैंने वो कलर भी इस छोले के ऊपर आ गया है। अब मैंने इंडक्शन को यहाँ पे बंद कर दिया है। छोला हमारा रेडी हो चुका है। अब मैंने ले लिया है तड़का लगाने के लिए चार मीडियम साइज का प्याज और इस प्याज को ना यहाँ फाइनली चॉप करके रख लिया है। इसका पेस्ट वगैरह यहाँ पे नहीं बनाने। अब नेक्स्ट यहाँ पे मैंने ले लिया है चार हरी मिर्च और इस हरी मिर्च को बिल्कुल यहाँ पे ना बारीक काट लेना है। और इसके बाद नेक्स्ट बारी आ जाती है अब लहसुन अदरक की। तो यहाँ पे 10 से 12 लहसुन कली लिया है मैंने, साथ ही दो इंच का अदरक लिया है और लहसुन और अदरक का एक साथ ही मैंने यहाँ पे पेस्ट बना करके रख लिया है। इसके बाद नेक्स्ट जो सबसे मेन चीज यहाँ पे दो से तीन चम्मच आपको बेसन लेने हैं। जो इस छोले की जो ग्रेवी होती है ना, एक ढाबा स्टाइल ग्रेवी चाहते हैं तो ये स्टेप जो है सो आप जरूर अपने इस रेसिपी में ऐड कीजिए। तो सब दो से तीन चम्मच बेसन लिया और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका प्रॉपर ना एक घोल बना लेना है। और यहाँ पे देख रहे होंगे घोल बनाते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि इसमें कोई लम्स वगैरह ना रहे। थोड़ा सा पानी, बिल्कुल पतला घोल बनाएँगे, थिक घोल बनाने की आवश्यकता नहीं है यहाँ पे। थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे और इसको रख देंगे थोड़ी देर के लिए।
इसके बाद नेक्स्ट मैंने लिया है यहाँ पे खड़ा मसाला। खड़ा मसाले में मैं बता देता हूँ, बड़ी इलायची खोल करके ले लिया है मैंने, दालचीनी है हमारे पास, जावित्री भी है इसमें, और छोटी इलायची है, हरी इलायची, साथ ही काली मिर्च है। तो ये हमारे खड़े मसाले हैं। साथ ही इसमें एक चम्मच मैंने जीरा डाल दिया है। अब बारी आ जाती है सूखे मसाले की। तो यहाँ पे डेढ़ चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च लिया है मैंने, ये तीखा नहीं होता है, इससे सब्जी में कलर आता है बस। इसके बाद यहाँ पे लिया है मैंने धनिया, जीरा, मेथी और सौंफ को रोस्ट करके एक खुरदुरा सा मैंने पाउडर बना लिया है। इस पाउडर का मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है दोस्तों। ये डालने से छोले के टेस्ट में कई गुना इजाफा हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे लिया है मैंने गरम मसाला। ये मैंने एवरेस्ट का यूज किया, आप किसी और भी ब्रांड का यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा एक चम्मच। साथ ही इस रेसिपी को थोड़ा सा उम्दा बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा ना यहाँ पे चिकन मसाले का इस्तेमाल किया है, थोड़ा सा बस एक चम्मच चिकन मसाला। और ये लिया है मैंने हींग, तो चुटकी भर हींग का इस्तेमाल करेंगे। आधी केजी उबले हुए आलू लिया है मैंने, इसका छिलका वगैरह निकाल करके रख लिया है। अब आ जाती है बारी इसको बनाने की। थी एक कढ़ाई ले लिया, कढ़ाई में चार टेबल स्पून मैंने डाल दिया है सरसों तेल, और तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें डाल दिया मैंने खड़े मसाले, चार तेज पत्ते। खड़े मसाले में मैं आपको पहले ही बता चुका है, इसमें दालचीनी है, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जावित्री, जीरा है, काली मिर्च है, और इनको थोड़ा सा यहाँ चटकने देंगे। और जैसे ही चटकना स्टार्ट हो जाएगा इसके बाद डाल देंगे यहाँ पे चॉप किए हुए हमारे प्याज। दोस्तों <clears throat> यहाँ पे मैंने चॉप प्याज डाला है, इसका पेस्ट वगैरह बना के डालने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि ढाबा वगैरह बना कुछ अगर फ्लेवर चाहते हो तो ढाबे में ना प्याज का पेस्ट वगैरह बना करके नहीं डालते हैं। तो ये प्याज को यहाँ पे ना थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने देंगे, और जब आपका प्याज ट्रांसपेरेंट दिखने लगे तभी आपको इसमें डाल देने अदरक लहसुन का पेस्ट। दोस्तों यहाँ पे मैं वीडियो क्लिक करना भूल गया था, तो इसी टाइम पे आपको अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है। इसके बाद डाल देंगे यहाँ पे हींग, चुटकी भर हींग डाला है मैंने, इससे अच्छा फ्लेवर आता है। अब डाल देंगे काश्मीरी लाल मिर्च डेढ़ चम्मच। इसके बाद यहाँ पे जो चिकन मस-, मसाला दिखा था वो डाल दिया मैंने, और जो रोस्टेड मसाला धनिया, जीरा वगैरह, मेथी दाना और सौंफ का रोस्टेड मसाला बनाया था मिक्स करके, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और इन मसालों को डालने के बाद ना थोड़ा सा एक मसाला अभी और बचा हुआ है यहाँ पे, इसको पहले तो मिक्स कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा ना मसालों की शान या कहेंगे किचन की जान, हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे एक चम्मच मैंने हल्दी पाउडर भी डाल दिया, साथ ही डाल देंगे कटे हुए हरी मिर्च। हरी मिर्च बाद में डालने से क्या होता है कि दोस्तों इसका ना ग्रीननेस बना रहता है और एक अच्छा फ्लेवर ये किसी भी रेसिपी को देता है। तो इन मसालों को प्रॉपर तरीके से अब यहाँ पे भूनना है हमें।
और मसाले के ऊपर जैसा कि निशा मधुलिका मैडम के स्टाइल में मसाले के ऊपर थोड़ा सा ना तेल आने लगे, it means आपका मसाला पक चुका है। अब मसाले ना यहाँ पे सूखे पाउडर डाले, मैंने गीला मसाला है नहीं, जलने लगता है ये। तो यहाँ पे ना आपको थोड़ा सा इंस्टॉलमेंट में पानी ऐड कर देना है और पानी डालने के बाद फिर से मसाले को भूनेंगे तरीके से। और यहाँ पे ये देखिए थोड़ी देर भूनेंगे और भूनने के बाद जब आपको लगे कि हाँ थोड़ा सा तेल वगैरह मसाले के ऊपर आ गया, it mean मसाला हमारा ना तरीके से भुन चुका है। अब इसी टाइम पे डाल देंगे जो बेसन का घोल बनाया था मैंने। इस घोल को डालने के बाद इसको जब मिक्स करेंगे ना तो आपका ये मसाला थोड़ा सा थिक होने लगता है। तो कोई बात नहीं, इसे करीब आधी मिनट तक चलाते हुए इसको भूनना है और थोड़ा सा बेसन को भी ना यहाँ पे पकाएँगे हम बिल्कुल प्रॉपर तरीके से, ताकि एक कच्चा फ्लेवर ना रहे। अभी इसमें थोड़ा सा ना यहाँ पे पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद इसको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको ना कंटिन्यू सात से आठ मिनट तक इस घोल को चलाते हुए पकाना है। चलाते हुए इसलिए पकाएँगे कि जो हमारा प्याज है उसको मैंने बिल्कुल ब्राउन कलर नहीं भूना था, क्योंकि ढाबा वगैरह जो होता है उसमें प्याज को बिल्कुल लाल नहीं करता, हल्का सा ट्रांसपेरेंट या हल्का सा गुलाबी कलर करना है। अब डाल देंगे इसमें नमक एज पर टेस्ट, स्वादानुसार। और एक चीज़ और, मटन में भी मैंने नमक डाला था, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें, नमक की क्वांटिटी थोड़ा सा संतुलित रखें। अब इस पेस्ट को कंटिन्यू सात से आठ मिनट तक चलाते हुए पकाएँगे, जिससे क्या होगा, हमारा प्याज वगैरह जो है ना वो एक पेस्ट फॉर्म में आ जाएगा, एक मसाले के फॉर्म में आ जाएगा। अगर हम डायरेक्ट प्याज को पीस करके पेस्ट डालें और प्याज को काट करके उसको थोड़ी देर पका करके पेस्ट बनाएं तो उसका टेस्ट ही थोड़ा सा अलग आता है। <clears throat> अब इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू। यहाँ पे मैश करने का तरीका भी मैं बता देता हूँ, क्योंकि छोला के रेसिपी है तो यहाँ पे आलू को बारीक ही मैश करें, बिल्कुल आ, मोटा मैश नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। तो आधी केजी आलू और आधी केजी मटर का इस्तेमाल किया। इस आलू को डालने के बाद अब आलू को कंटिन्यू आपको मतलब पाँच से छः मिनट तक चलाते हुए पकाना है और पाँच से छः मिनट बाद इसमें ऐड कर देंगे मटर, जिस मटर को मैंने पहले से उबाल करके रख रखा था, इस मटर को इसमें ऐड कर देना है दोस्तों। और मटर डालने के बाद अब इसमें पानी की क्वांटिटी ना मतलब अच्छी खासी डाल दीजिए, क्योंकि इस मटर को कंटिन्यू हमें अब आधे घंटे तक पकाना है। तो इसमें पानी की क्वांटिटी प्रॉपर होनी चाहिए ताकि जब ये आधे घंटे तक पके ना तो ये नीचे से लगे नहीं या नीचे से जले नहीं कढ़ाई में।
अब इसको ढक्कन ढक करके पहले 10 मिनट तक कंटिन्यू ढक्कन ढक करके पकाना है और ये 10 मिनट हो चुके हैं। अब मैं आपको इसका दिखा देता हूँ। अभी पानी की क्वांटिटी बिल्कुल अच्छी है, प्रॉपर तरीके की है। तो अब 10 मिनट बाद ना अब इसका ढक्कन हमें नहीं ढकना है। बड़े बुज़ुर्ग कहते हैं ना कि कुकर की सब्ज़ी अच्छी नहीं होती है, क्योंकि उसका अंदर ढक कर के पकाया जाता है। अगर कढ़ाई की सब्ज़ी टेस्टी होती है। अब 20 मिनट हो चुके हैं इस रेसिपी को। 20 मिनट बाद मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा आमचूर पाउडर, क्योंकि मैंने इस रेसिपी में टमाटर का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आप टमाटर डालते हैं तो आप आमचूर पाउडर का इस्तेमाल ना करें। और 20 मिनट बाद आमचूर पाउडर डालने के बाद अब इसमें थोड़ा सा चुटकी भरना कसूरी मेथी मैंने डाल दिया है। ज़्यादा कसूरी मेथी का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो ये थोड़ा सा तीता कर सकता है ये स्वाद को। तो थोड़ा सा बस चुटकी भर फ्लेवर के लिए डालना है कसूरी मेथी। और कसूरी मेथी डालने के बाद इसको चलाते हुए अब ढक्कन ढकना नहीं है, फ़र्स्ट के 10 मिनट तक इसको ढक्कन ढक के पकाना है। उसके बाद लास्ट के 20 मिनट तक इसमें ढक्कन नहीं ढकना है आपको, इसको चलाते हुए बिल्कुल अच्छे तरीके से पकाना है। और आप खुद देखेंगे कि इसकी जो ग्रेवी होगी वो खुद बखुद एक परफेक्ट टाइप का बन जाएगा। आप देख रहे होंगे कि थोड़ी सी थिक हो चुकी है हमारी ग्रेवी, जैसे क्योंकि आलू वगैरह डाला है। अब लास्ट स्टेज में आ चुके हैं तो हम डाल देंगे यहाँ पे गरम मसाला। गरम मसाला सबसे लास्ट में डालना है और गरम मसाला डालने के बाद करीब एक मिनट तक अभी इसको चलाते हुए पकाएँगे ताकि गरम मसाले का भी फ्लेवर ना बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए। खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है दोस्तों, और मैंने जब बनाया था बहुत अच्छी रेसिपी बनी भी थी और सभी को काफ़ी पसंद आए थे। अब यहाँ पे ना सबसे मेन चीज़ अब डाल देंगे दो से तीन चम्मच मैंने देसी घी डाल दिया है। आप देसी घी की जगह पे आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और नहीं डालना चाहे तो आप दोनों चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं, बट ये डालने से ना इसका स्वाद काफ़ी उम्दा हो जाता है। बस ये हमारी जो मटर के छोले रेसिपी है दोस्तों, ये बन करके रेडी हो चुकी है। इस रेसिपी को ना आप किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, रोटी के साथ खाइए, पूरी के साथ खाइए, मतलब छोले छोले का जो है अपना ही अलग इम्पोर्टेंस है। आप चाट बना के खा लीजिए, सभी चीज़ों में बिल्कुल परफेक्ट बैठता है। अब मैंने इंडक्शन को बंद कर दिया है कर दिया है और इसे सर्व करने के लिए निकालेंगे एक बाउल में। तो दोस्तों आपने देखा कि हमारी ये मटर की छोले की रेसिपी और थोड़ा सा ढाबा फ्लेवर, थोड़ा सा उम्दा स्वाद देने का कोशिश किया मैंने और स्वाद इसका आया भी था, तो ये बन करके रेडी हो चुकी है। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएँ। साथ ही देसी किचन चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।